So hello everyone, in today's video we gonna talk about three worst mistakes जो कि आप अगर MCA में जाने वाले हो या फिर कोई भी यार कोर्स ले लो आप आप सबके ऊपर ये एप्लीकेबल होगा ताकि आपको पता लगे कि यार ये तीन गलतियां तो आपने बिल्कुल भी नहीं करनी। इससे डेफिनेटली यार आपकी अच्छी प्लेसमेंट लगेगी एंड एज एन इंडिविजुअल भी आप बहुत ऊपर जाओगे। तो लेकिन उससे पहले यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना किसी भी पॉइंट में अगर आपको पसंद आई हो। और इस वीडियो पे हम टारगेट रखते हैं यार वन थाउजेंड लाइक्स का एटलीस्ट, क्योंकि वीडियो बहुत बढ़िया होने वाली है। तो ज्यादा ना करते हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यार नंबर वन चीज की जो बात करते हैं, वैसे तो यार मेरी MCA बहुत सही मुझे लगता है इंप्रूव तो बहुत थी यार, जो भी मेरी बीएससी थी उससे तो बहुत इंप्रूव्ड हुई है, लेकिन फिर भी अगर मैं आपकी जगह होता आज और मेरे को दोबारा शुरुआत करनी होती तो यार डे वन से मैं जो भी सीख रहा हूँ, जो भी कोडिंग लैंग्वेज सीख रहा हूँ, जो भी चीजें सीख रहा हूँ, उसको रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करने की पूरी कोशिश करता और करता भी, ठीक है। तो यार जैसे भी कॉलेज शुरुआत होती है तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स आते हैं हमारे पास, नए होते हैं वो, लाइक ओएस हो गया, डीबीएमएस हो गया, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग हो गया। तो यार हमें इतना नहीं करना कि यार हम सिर्फ नंबर लाने के चक्करों में पड़ जाए, क्योंकि वो वाली स्टेज अब हमारी जा चुकी है, अब हमारी प्रैक्टिकल चीजें इंप्लीमेंट करने की स्टेज है। लाइक एग्जाम्पल ले लो, अगर मेरी ओएस की क्लास है और अगर यार मैं पूरा पूरा दिन ओएस पढ़ूंगा, उसके क्वेश्चन सॉल्व करूंगा और ओएस में अच्छे नंबर लाऊंगा तो मुझे प्लेसमेंट्स नहीं मिलेंगी, ठीक है। उससे मेरी मदद होगी कि मेरी सीजीपीए अच्छी आई है। लेकिन जो भी चीज़ें एग्जाम्पल ले लो, अगर मैंने फर्स्ट डे से एंड्रॉइड डेवलपमेंट स्टार्ट कर दिया और मैं स्मॉल स्मॉल प्रोजेक्ट्स बना रहा हूँ और ऐसे ही करते मैंने दो हफ्ते के अंदर तीन प्रोजेक्ट्स बना लिए, उससे मेरी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और एक्चुअली में मैं समझ पाऊंगा कि इंडस्ट्री को क्या चाहिए। तो जो भी लोग यार MCA शुरुआत करने वाले हैं, कोई भी बीसीए एग्जाम्पल, कोई भी यार कोर्सेज ले लो, वो पहले दिन से हर चीज प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखे। एग्जाम्पल ले लो, जो मेरे पास एक एग्जाम्पल आया था, I connected with a student जो कि यार मेरे जैसा ही था, and he connected with me and said कि यार उसने एंड्रॉइड पहले शुरू करी लेकिन उसके लिए वो चीज काफी मुश्किल हो रही थी एंड उसमें उसे मजा नहीं आ रहा था। Then he gone with the MERN development. तो इससे पता लगता है कि आप जितने पहले दिन से चीजें अप्लाई करके आपको पता लगेगा कि मैं इस चीज में अच्छा हूँ या ये चीज ज्यादा अच्छे से पकड़ पा रहा हूँ, तो उससे आप डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज ट्राई कर पाओगे, टेक स्टैक्स ट्राई कर पाओगे and you will get to know what is the best thing for you and what is the tech stack that you are passionate about. Number two is coding related opportunities. तो यार कोडिंग रिलेटेड अपॉर्चुनिटीज का ये मतलब है कि यार जैसे ही आप कॉलेज में घुसो, आपको जितना मर्जी आता हो, आप स्टार्टिंग से ही स्टार्ट करना शुरू कर दो कुछ कुछ चीजें, जैसे डेवलपमेंट ऐसे थोड़ी थोड़ी करने शुरू कर दो। चाहे कोई भी हैकाथॉन हो, जीएफजी पे कोडिंग कॉन्टेस्ट हो, या कोई भी कॉलेज में कोडिंग कॉम्पिटिशन हो, या कोई भी वर्कशॉप हो, चाहे वो गिट सिखाने की क्यों ना हो, हर जगह आपने जाना है। चाहे वो चीज आपको आती है नहीं आती, चाहे आती भी आप जरूर जाके देखो, कोई ना कोई नई चीज या फिर कोई ना कोई ऐसे नए बंदे से मिलोगे जो आपसे ज्यादा जानता है और वो आपको एग्जैक्ट ज्ञान दे पाएगा कि उसने क्या करा, आपको आइडिया मिलेगा कि मार्केट में एग्जैक्टली चल क्या रहा है। हो सकता है आपको अपना फ्यूचर रेफरल मिल जाए उस वर्कशॉप से या फिर कोई भी कोडिंग कॉन्टेस्ट या कोई भी कोडिंग कॉम्पिटिशन जहां पर आप जा रहे हो। तो जरूर जाओ, हर जगह अलग अलग ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हो, अलग अलग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो जिससे आपको पता रहे कि इस कॉलेज में ये कंपटीशन हो रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट, अरे रुको रुको रुको, इस अमेजिंग वीडियो में आगे चलने से पहले जल्दी से एक बार बात कर लेते हैं कि बहुत सारे लोगों को यार ऑनलाइन डिग्री करनी होती है कोई भी जॉब करने के साथ साथ, चाहे वो एमबीए हो, चाहे वो बीसीए हो, चाहे वो MCA हो, चाहे वो बीटेक हो, कोई भी डिग्री अगर आपको करनी है या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करना है तो यार बहुत सारे लोग डर जाते हैं कि उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं और आधे ज़्यादा उनमें से फेक होते हैं या फिर यूनिवर्सिटीज वहां पर ठीक नहीं होती। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा एक वन स्टॉप सोल्यूशन के बारे में। अगर आपको कोई भी ऑनलाइन डिग्री करनी है वो है COLLEGE VIDYA। अगर आप COLLEGE VIDYA की वेबसाइट पर जाते हो तो आप डायरेक्टली कंपेयर कर सकते हो बिटवीन ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज और डिफरेंट फैक्टर्स। यहाँ पर आपको फ्री ऑडियो और वीडियो काउंसलिंग भी मिलेगी। इसके अलावा आप किसी भी university के पेज के ऊपर डायरेक्टली प्रोसीड कर सकते हो सिर्फ COLLEGE VIDYA website के थ्रू, ताकि आप कोई भी फेक वेबसाइट्स के चक्कर में ना पड़ो। यहां पर आप कोई भी university के सजेशन ले सकते हो, वो भी सिर्फ दो मिनट में using a suggest university feature. अब आप सोच रहे होगे कि यार और क्या रीजन है COLLEGE VIDYA को चूज करने के, तो यहां पर आपको एक डेडिकेटेड काउंसलर मिलता है जो कि आपके स्टार्ट ऑफ द एडमिशन से लेके टिल योर प्लेसमेंट तक आपके साथ रहता है, आपको एक गाइड करता है। यहां पर आपको EMI ऑप्शंस मिल जाते हैं university की फीस भरने के लिए। इसके अलावा यहां पर आपको placement support and a career booster program बिल्कुल फ्री मिलता है। अभी भी आपको और क्या रीजन चाहिए यार यहाँ पर इस वेबसाइट के ऊपर जाने के लिए। जिसको भी ऑनलाइन डिग्री करनी है जरूर जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर लेना, और अगर नहीं पता हो तो अपने दोस्तों को भी जरूर बता देना। All relevant links are given in description box. And बाद जितने भी आप कोडिंग कंपटीशन, जीएफजी पे कोडिंग कॉन्टेस्ट करोगे, उतनी आपकी यार डीएसए या फिर जो भी कोडिंग लेवल जिसमें भी आप जाना चाहते हो वो स्ट्रांग होती जाएगी। आपका एक परफेक्ट ये जो भी अगर मान लो कि आप किसी चीज में जीत भी गए तो या फिर पार्टिसिपेशन करते हुए आप, आपको कोई ऐसा कॉन्सोलेशन प्राइज मिल गया, कुछ मिल गया, तो उससे आपका रिज्यूमे डेफिनेटली स्ट्रॉन्गर होगा और इंटरव्यूअर को लगेगा कि यार इस बंदे ने एग्जैक्टली कुछ मेहनत की है, हर जगह यार ये गया तो है। और आप अपने रिज्यूमे में ये चीजें नहीं लिख सकते कि यार ट्वेल्थ में मैं ये क्विज कॉम्पिटिशन जीता था या फिर मैं ये पोस्टर मेकिंग जीता था, ऐसे नहीं लिखनी होती। रिज्यूमे के अंदर आपको चीजें लिखनी होती है जो भी आपकी टेक स्टैक है उसको जस्टिफाई कर सके। तो ये सब चीजें मत करना, डेफिनेटली हर कोडिंग कंपटीशन में जाओ, आपको पता लगेगा और आप हर लेवल पे हर एक चीज में जिसमें पार्टिसिपेट करोगे लेवल अप होते रहोगे। Number three is peer groups. तो यार कोई भी कॉलेज के अंदर जाओ तो यार एक पीयर ग्रुप जरूर बना के चलना कि यार दो या तीन दोस्त हो, वो पक्के दोस्त हो और वो एक दूसरे से जले ना। सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, उनमें यार जलन नहीं होनी चाहिए दोस्तों में मेरे हिसाब से। एंड उनके साथ यार आप कोडिंग कॉम्पिटिशन्स में जाओ, आप पार्टिसिपेट करो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में, आप उनके साथ प्रोजेक्ट्स मिलके बनाओ। इससे क्या होगा कि आपका एक पीयर ग्रुप है वो स्ट्रांग बनेगा। अगर आप उसमें डीएसए करोगे तो आप डेफिनेटली इंप्रूव होगे, क्योंकि वो कोई भी बंदा आपसे एक कदम ऊपर होगा, आपको उसमें पता लगेगी कि आपके अंदर क्या कमी है। तो आप जब उसे देखोगे तो आप उसे सीखते सीखते आप भी उसके लेवल तक आने की कोशिश करोगे, जिससे आपको इंप्रूवमेंट होगी। मेरा ये कहने का मतलब ये है कि यार जितना भी आप अगर कोडिंग पीयर ग्रुप बनाओगे ना, तो आप अगर अकेले पढ़ रहे हो तो आपको कहीं ना कहीं किसी लेवल पे बोरियत होगी, लेकिन अगर आपके साथ दोस्त पढ़ रहे हैं ना कोडिंग करते हुए, तो डेफिनेटली यार आप बहुत जल्दी चीज़ें सीखोगे और आपको एग्जैक्टली कोई टॉपिक अगर आपके दोस्त को ज़्यादा आता है या आपको आता है तो आप उसे पढ़ाओगे तो आपका स्ट्रॉन्ग होगा, वो आपको पढ़ाएगा, तब भी आप एक तरीके से इंप्रूव होगे और वो भी इंप्रूव होगा। तो जब भी एक कोडिंग पीयर ग्रुप बनेगा ना, पहले दिन से बनाने की कोशिश करना ताकि आप प्रोजेक्ट भी बना सको, आप डीएसए भी कर सको। इससे क्या होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकते हो। इससे आपकी डेफिनेटली बहुत हेल्प होने वाली है आपकी पूरी कोडिंग जर्नी में और आपकी कॉलेज लाइफ में। ओवरऑल इन अ नटशेल इस वीडियो का ये मतलब था कि अगर आप कॉलेज में जा रहे हो तो यार पूरा सिर्फ कॉलेज जो भी करा रहा है, कॉलेज में मार्क्स लाना, इसके सहारे मत बैठे रहना, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स ट्राई करना, इंटर्नशिप लेने की, अलग अलग कोल्ड ईमेल्स की, लिंक्डइन नेटवर्किंग की। इसके अलावा जब आप हैकाथॉन्स में जाओगे तो आप नेटवर्किंग कर पाओगे और जो भी चीज़ें सीख रहे हो उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने की, तो इससे आपकी ओवरऑल जर्नी में बहुत ज़्यादा सुधार आएगा। और ये मैंने अपने अंदर करके देखी है, मेजरली हर अच्छे कॉलेज के बंदे यही करने की कोशिश करते हैं, तभी वो थोड़ा और कैंपस प्लेसमेंट्स में भी, ऑफ कैंपस प्लेसमेंट में भी उभर के आते हैं। अगर आज की वीडियो आपको यार अच्छी लगी तो do give it a like. आगे आने वाली वीडियोस और भी ज़्यादा यूजफुल और भी ज़्यादा प्रूफ्स के साथ और भी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है आपके लिए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much.